तो दोस्तो आप भी YouTube पर कोई वीडियो अप्लोड करते हो, अप्लोड करने के बाद टैग, टाइटल, थाइटल, दिस्क्रप्शन, सारा चीज लगा देते हो, उसके बाद जब आप थमनेल लगाने जाते हो, तो custom thumbnail का आपके पास option नहीं आता है, जहां पे आप custom thumbnail पे जाके अ आपने अपने चैनल को verify नहीं किया है, mobile number पे, तो थमने लगेगा ने, दोस्तो आज के वीडियो में आपको YouTube चैनल अपना verify करना, mobile number से पूरी तरीके से बताऊंगा, So Hello Everyone, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे, दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, कि अपना YouTube चैनल mobile number से कैसे verify करे, तो चलिए दोस्तो चलते हैं phone की screen पे, और बीना वक्त अगवाई आपको दिखाते हैं, अपना mobile number से YouTube channel कैसे verify किया जाता है, तो चलिए दोस्त www.youtube.com ये करके आपको यहाँ पे सर्च मार देना होगा, जैसे ही आप सर्च मारेंगे तो कुछ इस तरह का आपके सामने इंटरफेस आजाएगा, अब simply आपको यहाँ सबसे उपर 3.0 पे आपको क्लिक करना होगा, जैसे ही आप 3.0 पे क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे आप आपको dexport site यहाँ से ओन कर देनी है, इस जगह से, यहाँ फे dexport site आप ओन करेंगे, तो फिर कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आजाएगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ चैनल के लोगों पे यहाँ पे क्लिक करना है, जैसे ही आपको यहाँ पे योरड चैनल क पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा अब सिंपली आपको यहां आपको एक तो मैनेज वीडियो लिखा है और एक कस्टमाइज चैनल तो आपको कस्टमाइज चैनल पर क्लिक करना है आपका चैनल गूगल कुरूम ब्रोजर में जैसे कम सिंपली यहां थोड़ा जूम करके आपको दिखाता हूं मैं यहां सबसे नीचे यहां सेटिंग का आइकन मिलेगा आपको इस सेटिंग के आइकन के यहां पर आपको क्लिक करना है सेटिंग पर जब आप यहां पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह का यहां पर आपके सामने setting, feature eligibility, यह सब सारे option यहाँ पर खुल के आएंगे आपके सामने, तो आपको basic info भी क्लिक नहीं करना है, आपको advanced setting पर भी क्लिक नहीं करना है, आपको click करना है feature eligibility पर, अब दोस्तों जैसे आप feature eligibility पर click करते हैं, तो आपके सामने कुछ इस तरह का interface देखने को मिलेगा, अब यहाँ पर आपको verify phone number पर यहाँ क्लिक करना है, phone verification यहाँ enable पर, enable पर click करने के बाद, verify phone number यहाँ नीले color वाले पर इस पर click कर देना है आपको, जैसे ही आप इस पर click करते हैं, तो आपके सामने आप देखेंगे, खुछ इस तरह का interface आपको देखने को मिलेगा, अब आपको क्या करना है, select your country हाँ लिखा रहा है, तो यहाँ इस जगह 3 पर click करके, आप जिस देश के हैं, जो भी country है आपकी, वो आप select कर लिजेगा, यहाँ से मेरी इंडिया है, तो मैंने इंडिया select कर लिया, अब यहाँ थोड़ा उपर आते हैं, तो यहाँ call me और text me, दो option नजार आ रहा है, तो आपको call me पे नहीं, text me पे click करके रखना है, क्योंकि आपको message के through verification code लेना है, जो आपके phone number पे आएगा, अब यहाँ what is your phone number, तो यहाँ आपको अपना mobile number डालना है, जिससे आप verify करेंगे जिस पे OTP आएगा, वो आपके pass होना चाहिए, तो यहाँ मैं अपना phone number डाल देता हूँ, sorry दोस्तो मैं थोड़ा phone number height रखूंगा, यहाँ मैं दिखा नहीं सकता हूँ अपना phone number, और दोस्तो phone number डालने के बाद यहाँ get code पे आपको click करना है, get code पे आप जैसे click करेंगे, तो कुछ इस तरह का आपको आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ message के थुरू यहाँ पे वो आगया verification code, यह देख सकते हैं आप उपर में, तो क्या करना है हमें उसी message पे जाना है, यहाँ click करना है message पे, और message पे click करने के बाद, यहाँ यह 6 अंकों का digit यह code आगया, हम इसको copy कर ल यहाँ paste करके मैं submit कर दिया, आप देखिए दोस्तों यहाँ क्या लिखा रहा है, four number verify, congratulations your four number has now been verify, तो दोस्तों इस तरह आप भी अपना mobile number verify कर सकते हैं, यूटूब चैनल का, तो दोस्तों आज की इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला हो, तो आज बिना subscribe किये हुए न जरूर कर देना, तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, जैहिन बंदे मातरम